Shraddha murder case में आज बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। अब से कुछ ही देर पहले आफताब को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दिल्ली की साकेत कोर्ट में पेश किया गया और साकेत कोर्ट में पेशी के दौरान आफताब ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है। आफताब ने कोर्ट में यह कहा कि उसने जो कुछ भी किया गुस्से में आकर किया। आफताब ने यह भी कहा कि उसे सब कुछ पूरी तरह याद नहीं आ रहा। कोर्ट ने आफताब की 4 दिनों की रिमांड और बढ़ा दी है क्योंकि अभी भी बहुत से ऐसे सबूत हैं जिनकी तलाश पुलिस की तरफ से की जा रही है। लेकिन इसी बीच सबसे बड़ी बात यह इस पूरे मामले में कि आफताब को जब आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए साकेत कोर्ट में पेश किया गया तो उसने अपने जुर्म को कबूल कर लिया, यानी कि उसने इस बात को मान लिया कि श्रद्धा का खून उसी ने किया था, श्रद्धा का कत्ल उसी ने किया था और ऐसा करने के पीछे गुस्सा सबसे बड़ा कारण था। उसने कोर्ट में यह भी बताया कि गुस्से में होने की वजह से उसने अपने लिव इन पार्टनर श्रद्धा का कत्ल किया, उसका मर्डर किया और उसे सब कुछ याद नहीं आ रहा है।
ये अनार उगा के हर साल 1 एकड़ की जमीन पर 10 लाख कमा रहे हैं। उनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
और इस बड़ी खबर पर पूरी अपडेट देने के लिए हमारे तमाम सहयोगी जतिन, अभय और साथ ही कुमार सोनू मेरे साथ जुड़ चुके हैं। सबसे पहले मैं जतिन का रुख करूंगी। जतिन, साकेत कोर्ट में जब आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आफताब को पेश किया गया तो उसने अपना जुर्म कबूल कर लिया, लेकिन अब ये पूरा मामला आगे किस तरह से रहेगा क्योंकि सबूत की अभी भी कमी है, और क्या कुछ आफताब की तरफ से कोर्ट में कहा गया, विस्तार से बताइए।
आज बिल्कुल स्पेशल हियरिंग साकेत कोर्ट में हुई, जिसमें आफताब को 4 दिन की पुलिस कस्टडी में भेज दिया गया है। 4 दिन पुलिस कस्टडी दिल्ली पुलिस को और मिल गई है। लेकिन आफताब की तरफ से कोर्ट में कहा गया कि वो पुलिस जांच में सहयोग कर रहा है और जो भी कुछ उसके बारे में चल रहा है पूरी सच्चाई उसमें नहीं है। लेकिन आखिरी में आफताब ने यह बिल्कुल कहा कि जो भी उसने किया वो गुस्से में आके किया, आवेश में आके किया। हालांकि इसको कबूलनामे के तौर पर देखा जा रहा है, लेकिन कोर्ट प्रोसीजर पर जब हम ध्यान देते हैं तो कोई भी कोर्ट में एडमिसेबल किसी का बयान तब होता है जब वो सीआरपीसी के सेक्शन 164 के तहत दर्ज किया जाए। हालांकि आज जो ऑर्डर कॉपी निकलेगी उसके अंदर आफताब की तरफ से जो कुछ कहा गया वो बिल्कुल मेंशन किया जाएगा, लेकिन कोर्ट की तरफ से आगे ये बिल्कुल कहा जा सकता है कि सीआरपीसी के सेक्शन 164 के तहत आफताब के बयानों को दर्ज किया जाए और उसमें जो स्टेटमेंट आफताब देगा वही कोर्ट में एडमिसेबल होगा। लेकिन कबूलनामे के तौर पर इसको बिल्कुल देखा जा रहा है। आफताब ने यह भी बताया कि पुलिस जांच में सहयोग कर रहा है, पुलिस को बता रहा है कि उसने किन किन जगहों पर, चाहे वो तालाब का जिक्र हो या महरौली के जंगलों का जिक्र हो, कहां पर जो श्रद्धा के टुकड़े हैं, शव के टुकड़े वो फेंके हैं। लेकिन आफताब के वकीलों के द्वारा यह भी बोला गया कि काफी कुछ वो भूल चुका है, क्योंकि इस पूरे मामले में 6 महीने का समय बीत चुका है, तो काफी कुछ ऐसी लोकेशन है जिसके बारे में उसे जानकारी नहीं है। लेकिन धीरे धीरे जैसे उसे पता लग रहा है तो वो पुलिस को इस मामले में सहयोग कर रहा है। दिल्ली पुलिस की तरफ से यह बिल्कुल कहा गया कि पॉलीग्राफी टेस्ट करवाना है, नार्को टेस्ट कराना है, क्योंकि आफताब लगातार अपने स्टेटमेंट बदल रहा है।
आज वो किसी स्टेटमेंट को लेकर कुछ बातें बोलता है और कल उससे जब वही सवाल दोबारा पूछा जाता है तो वो उसको दूसरे तरीके से बताता है। इसलिए पॉलीग्राफी और नार्को टेस्ट कराना जरूरी है और ये प्रोसीजर है, किस तरीके से वो प्रोसीजर को किया जाएगा ये पूरा खाका कोर्ट के सामने पेश किया गया। बताया गया कि पॉलीग्राफी टेस्ट में 2 दिन का समय मैक्सिमम लग सकता है, 8 से 9 घंटे का पूरा प्रोसीजर होता है और उसके बाद ही हम नार्को टेस्ट करा सकते हैं। और पॉलीग्राफी टेस्ट के लिए वो कल आवेदन कर चुके हैं जिसकी परमिशन उन्हें मिल चुकी है। तो ये सभी ग्राउंड दिल्ली पुलिस द्वारा रखे गए और इन्हीं ग्राउंड के आधार पर 4 दिन की जो पुलिस रिमांड है आफताब की और बढ़ा दी गई है।
जी,
अब पुलिस आगे जो पॉलीग्राफी टेस्ट है, नार्को टेस्ट है, उसको देखेगी।
टेस्ट है उसके लिए तैयारी शुरू करेगी।
साथ ही अभी तक की जो स्टेटमेंट आफताब।
जतिन, आप हमारे साथ बने रहिए। इसी बीच एक और बड़ी खबर बता दें, सबूतों की तलाश के लिए पुलिस ने 14 टीमों का गठन किया गया है। पुलिस की तरफ से 14 टीमें बनाई गई हैं जो सबूतों की तलाश में लगातार जुटी हुई हैं। आफताब के मोबाइल लोकेशन के आधार पर भी तफ्तीश की जा रही है। जिस हथियार से उसने श्रद्धा के शरीर के टुकड़े किए थे उसे फेंकने के लिए कैब से वो गुरुग्राम गया था, ये बात उसने कही है। मेहरौली गुरुग्राम में कूड़ा उठाने वालों से भी पुलिस पूछताछ में जुटी हुई है और क्योंकि ये मर्डर वेपन है इसलिए इसको ढूंढना बहुत जरूरी हो जाता है। अभय का रुख कर लेते हैं। अभय, 14 टीमों का गठन किया गया है पुलिस की तरफ से जो लगातार सबूतों की तलाश में जुटी हुई हैं और मर्डर वेपन ढूंढना सबसे बड़ी चुनौती पुलिस के लिए साबित हो रही है।
देखिए बिल्कुल ज्योत्सना, सबसे बड़ी बात यह है कि 10 दिन की कस्टडी खत्म हो गई, यानी कि आप अगर किसी भी आरोपी को गिरफ्तार करते हैं तो जेल भेजने से पहले उसकी 14 दिन की पुलिस कस्टडी आप ले सकते हैं। आज 10 दिन कस्टडी खत्म होने के बाद कोर्ट में पेश किया गया, 4 ही दिन बचे थे और 4 ही दिन की कस्टडी जो है पुलिस को कोर्ट ने सौंप दी है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है, इस पूरे मामले में 6 महीने पहले जो कत्ल हुआ है और इतने टुकड़े हुए हैं, उसमें ना केवल बॉडी पार्ट्स अभी सभी रिकवर नहीं हुए हैं, ना ही अभी सिर का हिस्सा रिकवर हुआ है, कुछ और बॉडी पार्ट्स रिकवर नहीं हुए हैं, और जो रिकवरी हुई है उसकी भी CFSL की जो लैब है वो जांच कर रही है, बाद में DNA मिलान किया जाएगा। जो हथियार है वो अब तक रिकवर नहीं हुआ है और यही वजह है कि अब 4 दिन के अंदर पुलिस की कोशिश ये रहेगी, एक तरफ जो मेडिकल प्रोसेस है, जो पॉलीग्राफी टेस्ट होना है और उसके थ्रू ब्रेन मैपिंग के बाद नार्को टेस्ट का जो सिलसिला है वो चलता रहे, लेकिन आफताब की निशानदेही पर कम से कम वो वेपन रिकवर करना बेहद जरूरी है जो अब तक नहीं मिला है।
जी जी
उसके लिए पुलिस ने कई सारी टीम, और एक खास बात मैं और आपको इसमें बता दूं कि दिल्ली पुलिस के अलावा IFSO यानी कि जो पहले साइबर सेल की दिल्ली पुलिस की टीम थी उसके एक ACP को सुपरविजन के लिए लगाया गया है और वो पूरी तरीके से गाइड कर रहे हैं दिल्ली पुलिस को, साउथ डिस्ट्रिक्ट
जी इस पूरे मामले में गाइड कर रहे हैं और उनकी तरफ से जांच की जा रही है। आफताब ने पुलिस को हत्या में इस्तेमाल हथियार के बारे में हालांकि बड़ा इनपुट दिया है। आफताब की तरफ से यह भी बताया गया है कि कहां पर उसने मर्डर वेपन को वारदात में इस्तेमाल करने के बाद फेंका था। आफताब ने पुलिस को बताया है कि उसने हत्या में इस्तेमाल आरी और ब्लेड गुरुग्राम DLF के फेज 3 की झाड़ियों में फेंकी थी और वहीं चापड़ उसने मेहरौली के 100 फुट रोड के कूड़ेदान में फेंक दिया था। और अब इसी आधार पर पुलिस लगातार तलाश कर रही है। आरी की ये ब्लेड आप देख रहे हैं, हथौड़ा, कील, ये वो तमाम चीजें हैं जिसका इस्तेमाल आफताब की तरफ से किया गया था जब उसने श्रद्धा को मारने के बाद उसके शरीर के टुकड़े किए। तो कुमार सोनू का भी रुख कर लेते हैं। कुमार सोनू, जैसा कि मैं अभय को भी पूछ रही थी, मर्डर वेपन्स का मिलना बहुत जरूरी है, तभी ये केस और पुख्ता हो पाएगा और कठोर से कठोर सजा आरोपी को मिल पाएगी। फिलहाल इस बारे में आपके पास क्या जानकारी है और साथ ही जो सैंपल्स अलग अलग बॉडी पार्ट्स जो मिले हैं पुलिस को, जो एफएसएल के पास भेजे गए थे जांच के लिए, उससे जुड़ी हुई क्या अपडेट?
देखिए, दिल्ली पुलिस ने कई बॉडी पार्ट्स रिकवर किए हैं, लेकिन दिल्ली पुलिस के लिए सबसे बड़ी चुनौती है श्रद्धा के सर को बरामद करना, क्योंकि वो बेहद अहम सबूत हो सकता है आफताब के खिलाफ इस पूरे केस में। हालांकि आफताब ने कोर्ट में जरूर कहा कि जो भी कुछ हुआ वो हीट ऑफ the moment था और उसे बहुत सारी चीजें याद नहीं है, जैसे कि लोकेशन या फिर कहां कहां उसने जो बॉडी पार्ट्स को फेंका, तो उनको लेकर जो है आफताब ने जरूर बोला है, जो कि दिल्ली पुलिस उसके खिलाफ इस पूरे कबूलनामे को जो है कोर्ट में सबूत के तौर पर पेश कर सकती है। फिलहाल अब पॉलीग्राफ टेस्ट होना है, पॉलीग्राफ टेस्ट के बाद नार्को टेस्ट होना है। दोनों में मैं आपको बताऊं ज्योत्सना कि वही सवाल पूछे जाते हैं जो कॉमन होते हैं। जो पहले पॉलीग्राफ टेस्ट होगा जिसमें एफएसएल की टीम और दिल्ली पुलिस टीम जो है जिन सवालों को महत्वपूर्ण समझती है उन्हीं सवालों को नार्को में भी पूछा जाता है, ताकि ये कोर्ट में ये काउंटर किया जा सके कि दोनों सवालों का जवाब दोनों जगह एक ही, दोनों टेस्ट में एक ही जैसा जवाब दिया। तो ये बेहद अहम होगा। फिलहाल अभी तक दिल्ली पुलिस ने पॉलीग्राफ टेस्ट को लेकर आधिकारिक तौर पर एफएसएल की टीम से संपर्क नहीं किया है। हालांकि जो मैदान गढ़ी का तालाब है वहां से कुछ हड्डियां मिलने की बात जरूर सामने आई है, लेकिन अभी तक ये पुष्टि नहीं हो पाई है कि वो श्रद्धा के बॉडी पार्ट्स का ही हिस्सा है या नहीं। हालांकि उन्हें सीएफएसएल जांच के लिए जरूर भेज दिया गया है, लेकिन फिलहाल
ये अनार उगा के हर साल 1 एकड़ की जमीन पर 10 लाख कमा रहे हैं। उनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
दिल्ली पुलिस पूरी तरीके से सर्च ऑपरेशन चला रही है, चाहे वो मेहरौली का जंगल हो, मैदान गढ़ी का तालाब हो या गुरुग्राम का वो इलाका जहां पर आफताब काम करता था, तो पूरा सर्च ऑपरेशन चला रही है। इसके साथ साथ ये भी बात सामने आ रही कि आफताब हमेशा जब भी दफ्तर जाता था तो वो मेट्रो का इस्तेमाल करता था, लेकिन जब उसे बॉडी पार्ट्स को ठिकाने लगाना था या हथियार को ठिकाने लगाना था या सबूत मिटाने थे तो उस दौरान उसने कैब का इस्तेमाल किया और वो कैब उसने ऑनलाइन ऐप के जरिए जो है वो बुलाई थी। तो अब उस कैब को भी तलाशने की कोशिश की जा रही है।
जी,
इसके बाद एक और खबर हमारे पास आई है ज्योत्सना।
हर उस शख्स से पूछताछ पुलिस कर रही है, उसे ढूंढ रही है जिसने जाने अनजाने जिसकी सर्विसेज आफताब ने यूज की थी, चाहे वो कैब ड्राइवर हो, चाहे उस जगह पर जहां पर आफताब कूड़ा फेंकने की बात कह रहा है, शरीर के पार्ट्स फेंकने की बात कह रहा है, वहां से जिन्होंने कूड़ा उठाया। मैं कुमार सोनू आपसे एक और सवाल का जवाब चाहूंगी। मुझे एक बार फिर से बताइए, जो बॉडी के पार्ट्स मेहरौली से अलग अलग जगह से रिकवर किए गए हैं, कल जबड़ा रिकवर करने की भी बात सामने आई थी, वो सैंपलिंग के लिए गए हैं, तो ये जो डीएनए सैंपलिंग की प्रक्रिया होती है इतनी कितनी कॉम्प्लिकेटेड होती है और इसमें कितना टाइम लगता है?
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।